पूर्वन्टरी इसे सहाब बहुत स्टागत है आपका पटवारी जी कल तो आप लुख स्लेंडर लेके निकल गए और फ्रदेश की जन्टा है त्राहिमाम त्राहिमाम कर रही है स्वास्त मंतरी प्रभुराम चौधरी कह रहे हैं कि विवसाय मुकमल है किया है। तो बेटर होगा आप भी एक राजनितक पाटी के एक है सम्मानी तदस्ता और फदादी कारी हैं आरोप और पिरते आरोप लगाने का समय नहीं है पटवारी जी आपको भी जन्ता के सांस में ख़ड़ होना चाहिए आप बता रहे हैं कितना जूड वोलना हैं आप तो मत्रदेश के बाहर हैं स्वास्त मंत्री जी से मेरा अंड्रोज है आप पूरी बात सुनें और फिर आप जवाब दे तो मैं आपकी एक एक बात आप से करने को तयार हूँ दौकर साथ सुन लीजे ना प्रभुराम चौदरी जी दस करोड की जन्ता इस वक्त आपको देख रही है पटवारी जी कह रहे हैं सुन लीजी आप दोन प्रभुराम चौदरी जी कहेंगे वो बात भी मैं सुनूँगा और अगर वो कोई सुजाओ देंगे प्रभुराम चौदरी आज आवशक्ता इस बात किये कि स्वात देवाओं को लेकर देपर देश की जन्ता के सामने आप इस असली स्थिति को लेकर आएं कर आपने बाते की पत्रकारों से एक महीने से आप चुनाव प्रचार में थे और एक महीने से लग भग पाँच हजार लोगों ने दम तोड़ दिया और आप उरी मदरेश की जन्ता भी चाहाँ और आप किस करी जो बातती tecnología पुर्ण है कि आपके प्रदेश में अपिन पुर्युक्ति म。 दॉक्टर साहब, हम सरकार की सम्वेदन शिल्दा देख रहे हैं, लेकिन कि देख पासमंतरी जी में आपके घर आजाता हूँ और अपन भदबदा के शंचान गाट में चलें आपके आखे खुल जाएगी आप इंदोर के शंचान गाटों में चलें वहाँ पे आपके खुल जाएगी ज़र लिए ने अपके सामने रखी हैं, पूरी सरकार मुक मंतरी प्टवारी जी खरें सक पहल कम गोरें Heu है डाइक ब्तवारी जी यहां पर ये कह रहे है जिस dough एसे शम्शान ठाट कब्रस्तान में मौतों का सिलसला चिताओं के जनने का सिलसला और कब्रस्तान में जिस तरह ऐसे लोगों को गोँ बीधोस किया जार रहे हैं वो सिलसला बदस्तूर जा रही हैं सरकार ही आखने कुछ और कह रहे हैं सुन तो लीजिए डॉक्टर साहब सुन तो लीजिए मैं सरकार की संवेदन शीलता पर सवाल ख़़े नहीं कर रही हूँ मैं सरकार की संवेदन शीलता पर डॉक्टर साहब सवाल ख़़े नहीं कर रही हूँ एक साल इस पूरे पैंडेमिक को हो गया सुन लीजिए डॉक्टर साहब आरो प्रत्यारोप का दोड रही है देश की जन्ता त्राहिमान त्राहिमान कर रही है डॉक्टर साहब वो सवाल कर रही है कि आप हमें कहां छोड़ कर जा रहे हैं आपके कंदो पस्वास के जिम्मेदारी है प्रदेश की जो जन्ता है उसकी हैल्थ की जिम्मेदारी है आप बखू भी उस जिम्मेदारी को निभा रहे हैं डॉक्टर साहब लेकिन बड़ा सवाल पिर यह सिती क्यों पिर अगर तमम चीज़े हो रहे हैं तो फिर यह सिती क्यों है। यह पीस जो हो पिर वसाय बढ़ाइंगे आप पर्स स्कुईन में जी जी पटवारी जी जी इनको जड़ा शांच कर दो जी इनको ज़रा शांच कर तो मैं इंसे बात करूँ शांच कर दो डोक्तर साब पटवारी जी कुछ एरे सुन लीजिए ऐसा है प्रभुराम जी आपने का हैं सब वेवस्थाओं में लगे हैं, मुक्ष मंत्री भी लगे हैं, स्वास सिचिकिसा, स्वास मंत्री भी लगे हैं, अलग-अलग प्रभार के जिलों में अलग-अलग मंत्री लगे हैं, आपने काम में भी लगा हूँ, आप भी लगे हैं, इसको कोई मनानी कर रहा है कि आप लेटर बढ़ गए हैं, आप जिसा के रहो कि बेट की कमी नहीं है, तो फिर ये भयावा इस्तिथी मद्रदेश में क्यों है, दूसरी बात दूसरी बात तो सुनो आप यारे सा करें, हम सब जनपृति नहीं है, आप ही ने कहा मिल जूलकर काम करना है, हम मिल जूलकर में आपका ध्यान आकशित करना चाहता हूं, आप मुझे ये बताएं, आप कि मद्रदेश में ये जिस हास्पितल में चलना चाहते हैं, आपका मन, स्वास्त मंतरी कहें, मैं इस हास्पितल में जाना चाहताऊ और जूतू पत्वारी, मैं आऊंगा, हर जगेत तराइय है, क्यों? आप क संधान घाट में चलना चाहते हैं, मैं आपके साथ चलने के लिए तैयार हूँ, आप चलो, और देखो इस दिया वेटिंग होगे लाचोंगे, तो पर ये विवस्था जो कर रहे हैं, इससा हुआ चाहिए, ये सवाल अभिया कभी रहा है, आपको साथ उसका भी देना, उसका और मद्दि परदेश में भी उन विवस्थाओं को बनाने के लिए बैट को विवस्थाओं हम कर सके हैं, हस्पताल प्राइवेट हस्पताल हैं उनको भी हम लोगों ने चेन किया है, अनुबंदित भी हस्पटल की है, सरकारी सेवाओं में जितने बैट हम बढ़ा सकते हैं, उतने बेट बलाने का हमारा प्रियास है, तो हम आइसलेशन में लोग रह रहे हैं, उनके लिए घरगर पर मेडिशन का फिट पोँचाने की गुष्टाएं कर रहा है, एक दिन में जो हम कॉरिंटान को दो दो बार हम बात कर रहा है, बेंटिलेटर की जहाँ सकता है, उसको प्लब कराने का प्रियास किया जा रहा है,